नमस्का दोसे मैं हूँ सौराफ और टेक्याट में आपका फिर से स्वागा थे लेकिन अन्बॉक्सिंग से पहले मैं आपको बता दू हैपी दशेरा और अगर आप इंगाली हो तो शुब हो भी जाया और अम लोग आज करेंगे रियल मी 2 प्रो का उन्बॉक्सिंग देहेंग इस फॉन को लेकर मैं डेफिनिट्ली क्यू एन सेशन करूंगा तीन दिन के अंदर तो डेफिनिट्ली लागा राकवा कोई भी क्वेश्चन है तो मुझे प्लीज यहां पे यूट्यू के कॉमेंट सेशन में मुझे प्लीज बताएए आपका जबी क्वेश्चन है मैं में है Realme और 2Pro वहां पे लिखा हुआ है और यहां पे कुछ क्विक स्पेक से बहुत ही कम वहां पे इंफोर्मेशन है सारवल आप देख सकते हो यहां पर में इन इंडिया प्रोजेक्ट का फोन है सारवलू जो है वह जो इनियन स्टैंडर से उसके अंदर है सो यूँ आप सारवलू क्या मेरा दिमाग में ट्यूमर हो जाएगा ऐसा कुछ नहीं होने वाला इंडिया प्रोजेक्ट करूंगा प्लीज आप वजब है कुछ भी कुछ भी क्वेशन हो तो मैं Q&A definitely करूंगा प्लीज आप वजभी क्वेशन है कॉमें बॉक्स आपके लिए खुला है I'm sorry for the late upload you know Tiwarth यहाँ पे इंडिया पे नवरात्री चल रहा था इंडिया बेंगॉल में दुर्वापुझा चल रहा था तो so late हो गया थो रहा सा anyways box अंदरी Realme ने कहा है के facebook twitter में आप हम लोगों चाहो तो follow कर सकतो उन लोगों ने वहापे add भी दिया इसका Realme का कुछ paper box है जो हम लोग definitely नहीं पढ़ने वाले और यह जो back cover उन लोगों ने यहाँ पर free में दिया है दमदार quality है इसका I'm serious about it, दमदार quality है और यहाँ पर cardboard है और चली इसको हम लोग बाहर डगते है यह phone मैंने ब्लैक वेरियन मंगवाया है charge offset क्योंकि base variant है मैं base variant को लेकर ज्यादा interested है तो हमेशा और दोस्तों आई बात cable की तो यहाँ पर आपको type C देखने को नहीं मिलेगा लेकिन योभी cable लोगों ने दिया है quality बहुत ही अच्छा है length भी decent है so don't worry about it यहाँ चार्जर और यहाँ आपको देख सकते हो के ODDO लिखा ह हुआ है मैं जोग कर रहा हूँ यह OPPO लिखा हुआ है और 5V2A का चार्जर है दोस्तों यहाँ कि you know quick charging fast charging आपका out of box नहीं मिलेगा so that's a problem और type C का port भी आपको यहाँ पर देखने को नहीं मेलेगा तो दोस्तों आते हैं दोस्तों front के बारे में तो earpiece आपको देखने को मिलेगा water drop notch के साथ आपको 16.3 इंच का full HD plus display पीछे में realme का logo finger bin sensor और 16 प्लस 2 Mbps का camera combo with dual tone HD flash और 2.5D curved class आपको देखने को मिल जाएगा आपको देखने को मिल जाएगा और dedicated HD card slot के साथ SIM ejector tray भी देखने को मिल जाएगा और डाएं तरफ याने के right side में एक single power button है हम लोगों के तरह जो single है very sad for you और यहां पर दोस्तों top में आपको देखने को मिल जाएगा noise cancellation mic और अगर हम लोग बात करें bottom की तो headphone jack primary mic charging come data syncing port और single speaker का grill आपको देखने को मिल जाएगा आते दोस्तों आप आंडूर के बारे में फिर इंफ्रमेशन के बारे में फिस्पेक्स के बारे में यहां पर लिखा हुआ है OPPO RMX 1801 that's great पता नहीं क्यों Realme Q ने वो लोग दिखा था I don't know anyways आप यहां पर देख सकते हो कि कहां कहां पर कैसे गजा यह sensor दों आपने यूश कि मैं इससे जदा expect नहीं करता हूँ at least और यह base variant है दिमाग मेरा है anyways मैंने आपको physical overview को दिखा ही दिया है लेकिन यह है phone और जो glass background लोको ने दिया है 2.5D curved that's amazing that's amazing blue जो color है बहुत सारे blue variants है दो blue variants actually वहां पर थोड़ा सा अच्छा दिखने वाला होगा शाद colorful होगा लेकिन black is black you can't change it and black मेरा personally favorite color है आपका कौन सा है तीनो color में से मुझे please बताए कॉमेंसेशन में और question अगर हो तो मुझे please बता देना यह जो realme का logo है मुझे coke studio की याद आ गई coke studio पाकिस्तान या फिर इंडिया जो भी हो coke studio is amazing और यहां पे कुछ apps है google का जो normally होना चाहिए और थोड़ा सा app प्री इंस्टाल अप्स बूर्ट वेर मुझे ऐसा कुछ दिखाए तो नहीं दे रहा है और एक बात मैं कहना चाहूंगा यह जो color always मैं use कर रहा हूं यह मेरा पहला experience है और actually यह unboxing बहुत दिन पहले हो गया था मैं use कर रहा हूं काफी दिनों से मैं color always का fan नहीं हूं बहुत लो पुषिश करों का color always cover video बनाने का सो प्लीज बने रही है और system apps में जाकर आप देख सकते हो के call, contact, etc, etc, app split का screen भी है आपको option मिलता है app management है about phone section में जाकर आप देख सकते हो phone के you know various information especially software information, kernel version, security patch level है September 5, 2018 का which is okay I think और device को आप देख सकते हो 47 GB 46.7 GB actually available है मैं 47 मान था उसको, that's okay बहुत लोग शाहिए 6 GB के साथ जाएंगे बहुत लोग शाहिए 8 GB के साथ जाएंगे लेकिन मेरा personal चाहिए 4 GB क्यूंकि बागी के जो phone से मेरे पास वह सब कुछ 4 GB खा है और यह बहुत लिग अच्छा चीज है कि उनलोग ने एक slider दे दिया है cooler, default, warmer आप कुछ भी चाहो आपको जो आख है उसको प्रोटेट करता है ब्लू लाइट से क्यूंकि ब्लू लाइट से क्यूंकि ब्लू लाइट अंधरे में आपके आँखों के लिए not that good और यहाँ पर दोस्तों मैं एक डेटेल वीडियो बनाने की कोशिश करेंगा चाहां पर आपको फीचर लिखांगा और वहाँ पर मैं कैमेरा फीचर भी आट कर दूंगा don't worry about it so please बने रही हमारे साथ और यहाँ पर निविगेशन कीज है एसिस्टिव बॉल है और यहाँ प काफी buggy है काफी lagging है काफी lag होता है और three finger screenshot मुझे पता नहीं कौन से company इसको पहले अक्चुली innovate किया है लेकिन Xiaomi से मैं actually देख रहा हो कि यह three finger screenshot है यह एक legendary revolution है शाहिद I don't know सारे company इसको follow कर रहा है अब और यहाँ पर अगर चाहो ता आप storage clean कर सकतो है लेकिन 7K भी आपको option म में दे रहा है maybe cache memory होगा या फेर ऐसा कुछ UC browser pre-installed है that's the thing UC browser pre-installed है और अगर आप UC browser use करते हो तो आप रख सकतो मैं use करता हूँ मुझे कुछ problem नहीं है क्या order लेगा मेरे से तो मैं रखता हूँ उसको और OTG का support भी आपको मिल जाएगा don't worry about it बहुत लोग मुझे यह आपको दिखा हूँगा वीडियो के अंत में ज़रूर बने रही है यह है एक indoor condition में और details काफी अच्छा है I mean the camera is good the camera is pretty good display भी काफी अच्छा है मैं कहूंगा प्रतिक को उतना अच्छा नहीं लगा लेकिन मुझे display काफी अच्छा लगा और एक camera जो मैं अच्छली यहाँ प option अपको मिल जाएगा that's good लेकिन यह जो 1x2x है यह मैं अच्छली इनो software wise होगा यह optically नहीं होने वाला है 8a1 के तरह यह फिर 1 plus 5 के तरह यह अच्छली इनो hardware से नहीं होगा यह software से होगा anyways कुछ short से यहाँ पर और मैं कहूंगा कि जो main object है तो थो थोड़ा सा soft करता है camera लेकि overall जो लुक होता है वो काफी बढ़िया है थोड़ा सा sharp नहीं से मुझे कमी लगा लेकिन over and all output is really good at this price tag at least जो base variant है वहाँ पर तो दोस्तों उमीद है आपको unboxing अच्छा लगा होगा मैंने बहुत दिन बाद एक unboxing दे रहा हूँ काफी दिन वीडियो नहीं आया थे लेकिन मैंने मेरा जो भी मेरा best effort है मैंने यहाँ पर दिया है तो चार्जर है वो fast charger नहीं है आपको type C port नहीं मिलता है out of the box मुझे यह दो चीज अच्छा नहीं लगा क्यूंकि देखिए मैं low variant करी रहा हूँ चार्जभी के साथ जा सकते हो तो 18,000 के price tag में अगर आपको type C port ना मिले या फिर एक quick charge का option ना मिले out of the box तो वो मुझे नहीं जो charging port है यहां भी आपको एक separate option मिलता है आपको खोलना पड़ता है उसके बाद चार्ज कर सकते हो तो वेरी गुर जब में अच्च दिस्पेवर डिस्पेव ना पहला पहला अच्च दिस्पेवर ना पहला अच्छ फोन ए रहा हुआ था मेरा क्यों कर दो पैसंदें ऐए ब्लाक पाहरा ह। रहा हुँ इन सबरेन माही और अघ्टार थेयल बाश को आपको पाहरा है एक तो एक दो दिन मैंने उसकिया है और बहुता थीक है लेकिन हाँ बहुत लोग का कॉंपलेंट था कलर ओएस को लेकर मैं तहदिल से मानता हूँ के अच्छा ओएस नहीं है यहीले यहीं थे यहीं Trash विंक अधयरी वही है टो अनलम उब खैसंता है रहा एक दो दिन हुआ है तो लगका हूँ 5 दिन के बाद में धेर फूल डिएकन अब भी बने रही हमारे साथ और दो दोस्ता आज के लिए इतना ही मुझूमीद आपके वीडियो अच्छा लागा होगा अगर आपके अच्छा लागा तो जान तो क्या करना होगा अच्छा नहीं लागा तो जान तो क्या करना होगा अगर आज बन नए होड़े पर इटल सब्स्राइब करें हमारे चैनल से बिल बन को जरूर दबाईए आसे और वीडियो निटिफिकेशन के लिए और तब तक लिए अलविदा आपसे में लगात हो कि में नेक्स वीडियो में बाबाई नाउ